मुझसे उड़कर नहीं पढ़ा जाता यार कल से पक्का सुबह जल्दी उड़ जाऊंगा कभी पूचा है अपनी मा से की वो सुबह बिना किसी के जगाए चार बजे क्यों और कैसे उड़ जाती है कभी पूचा है अपने पापा को नाइट सिफ्ट से आने के बाद की पापा कही रात को ठंड तो नहीं लगी आपको कभी पूचा है अपनी मा से की कितनी बार रसोई की जल्दी बाजी में उनकी उगलिया जली है ये सोच कर कि कहीं खाना लेट हो गया तो बस इस्टेंट पर अगली बस का वेट करना पड़ेगा थोड़ा सा सो लोशायर एक्जायम की टेंशन कम हो जाए तुम टेंशन से बसने के लिए सोते हो और तुमारे पापा तुमारी ही फ्यूचर की टेंशन दूर करने के लिए जाकते हैं तुम किताब सामने रखकर ख्वाबों की दुनिया में खौए रहते हो तुमारी मम्मी तुमें सामने बैठा देखकर अगली साल की स्कूल डिसाइड करने की टेंशन में रहती है तुमारे दिमाग में विकेंड पर दोस्तों के साथ गूमने की planning चल रही होती है वहीं तुम्हारी पापा के दिमाग में अगले मंद की फीस की tension चल रही होती है अगली बार जब तुम्हारे पापा अपने जेब से तुम्हारी tuition फीस निकाल कर देना तब पूसना कि उनके जेब में उनके खर्चे के लिए तो पैसे बच रहे है ना किताब सामने होती है लेकिन तुम future or past की दुनिया में ही खोये रहते हो क्योंकि तुम सिर्फ इसलिए पढ़ रहे हो क्योंकि तुम्हें हर को ही पढ़ने के लिए बोलता है और बार बार पढ़ने के लिए सुनकर तुम बस पढ़ते जाते हो, बिना यह सोचे कि तुम्हें आखिर पढ़ना क्यों है, क्यों? क्यों पढ़ना है तुम्हें? कभी सोचा ही नहीं हो तुमने इस बात का जवाब, जवाब छोड़ो, क्वेस्चन भी नहीं आया होगा आपके दिमाग में क्यों भाई, किस से बसने की कोशिश कर रहे हो, और क्या सोच रहे हो, ममी पापा को दोखा दे रहे हो, या दोस्तों को, या टीचर्स को, भाई तुमना बहुत ज़्यादा भोले हो तुम्हें अभी तक ये भी नहीं पता कि तुम किसी और को नहीं, बलकि खुद अपने आपको दोखा दे रहे हो क्यों अपने आपको यार 12 लाक वारी कार के फरजी सपने दिखा रहे हो, कोई बंगला और आईपेड नहीं मिलने वाला तुम्हें ऐसे पढ़ने का ढ़ोंगर जागर के ये जो मोबाईल पर तुम डेली दिन में सो बार फेस्बुक और वाटसप चेक करते हो ना, उससे कई गुना तुमारे मम्मी पापा तुमारे फ्यूचर के बारे में सोचते हैं और जब तुमारा चोटा भाई या एक दिन तुमारा लड़का बड़ा होकर आईफोन या लेप्टोप या बाइक मांगेगा ना, तब तुम समझोगे कि बच्चे की एक जित पूरी करने के लिए पैरेंट्स को अपने खुद के सपनों से कितना बड़ा कॉंप्रोमाईज करना पड़ता है, और तुमारा पड़ाय में मन इसलिए नहीं लग रहा है क्योंकि तुम सिर्फ पास होने के लिए या फिर कहीं पर सलेक्ट होने के लिए पढ़ते हो, भाई तुम्हें तो टाइम ही नहीं अपने आपसे दो मिनट ये पूछने का कि आखिर सब लोग तुम जल्दी उठकर परेशान होने की जरूत नहीं है, जब तुमारे मम्मी पापा तुमारे लिए लेट करके खाना नहीं मना सकते, तुमारे लिए पैसे कमाने के लिए लेट कर नोकरी नहीं कर सकते, तो तुम क्या जादू मंतर चला दो के विस्तर में लेटे लेटे, कल ठंड कम होगी तब पढ़ूँगा गर्मी कम होगी तब पढ़ूँगा कल से जल्दी उटकर पढ़ूँगा दोस्त के नोट्स मिलेंगे तब पढ़ूँगा एक्जाम के एक महिने पहले पढ़ूँगा एक्जाम के एक हफ्ते पहले important questions पढ़ूँगा पास होने से मुझे कोई रोग ही नहीं सकता ओ भाई तेरा ना तो कल आएगा ना तेरा time table दो दिन से ज़्यादा चल पाएगा और ना ही किसी दोस्त के note से तू टॉपर बन पाएगा हाँ, सही सुना तुने मैंने बोला टॉपर एक बार और सुन ले टॉपर तो टॉपर बनने के लिए पैदा हुआ है तो अपने पापा को night duty के चकर से आजाद करने के लिए पैदा हुआ है, खुद बिस्तर में लेड़कर mobile चलाने के लिए नहीं, और रुक एक बार तुने कल क्या कहा था, कि exam के दो दिन पहले important questions पढ़ना काफी होगा तेरे लिए अपने पापा को भी बोल दे कि वो भी तुमारी फीश चुकाने की last date से दो दिन पहले ही काम पर जाएं, जब वो पूरा महिना काम करते है तुमारी फीश चुकाने के लिए तो तुम सोच भी कैसे सकते हो कि मैं अभी सो लेता हूँ और दो दिन पहले सिर्फ important questions पढ़कर पास हो जाऊँगा बहुत हो गया यार फ्लीज अब तो खुद को धोका देना बन कर दे अब तो कोई वज़े खोज ले कि तुझे पढ़ना क्यों है जान रख बैटा दुनिया को तब ही अंडर रख पाएगा जब खुद को अंडर रखेगा इस दिमाग को बोल दे कि भाई दोखा देना बन कर तुम और सुन ले अपनी दिल की आवाज को कि तेरे लिए जिन्दगी के क्या मायने है और उसके लिए पढ़ाई क्यों जरूरी है किसी ने तेरा दिल तोड़ा है किसको तूझे कुछ बनके दिखाना है बहटा भले नवक्री ना लगे है अपने पैरेंट्स भाईबयन या रूमैट्स को सर्प्राइज देगा और ये काम तुझे अगले 30 दिन तक रोज करना है फिर देखना अगर 31 दिन तू उठकर अपने आप नहीं पढ़ने लगेगा तो तू दोस्तों के साथ Facebook, WhatsApp पर टाइम वेस्ट नहीं करेगा जितना टाइम तू Facebook, WhatsApp पर बिताता है ना उतना अपने मम्मी, पापा के सपने जानने में लगा जिससे तू किताबों को कभी बोरी नहीं समझेगा और जिस कार को वो अभी तक छूबी ना पायो ना उसमें बैठा उनको, उसमें घुमा जिस अपार्टमेंट के गाड ने उनको सामने खड़ा भी नहीं ने दिया उसी अपार्टमेंट को खरीद कर और तोड़ कर तुम वहाँ पर अपना दो मंजील का बंगला खड़ा करके पेरेंट्स को गिफ्ट कर जिस स्कूल जिस जिगे को तुमारे पेरेंट्स बड़ा समझते हैं न वहीं पर तुम अपने ग्यान का दबदबा बनाओगे और अपने पेरेंट्स को प्राउड फिल करवाओगे आ यार अब तो कुछ बड़ा कर ले खुद का नाम कर ले पढ़ने का मकसद ढूण ले और ममी पापा के और खुद के कुछ अधूरे सपनों और कुछ बहुत बड़े सपनों को अचीव कर ले सोसने और करने से ही होगा उठकर पढ़ने से होगा आज कितना ही छोटा क्यों पर कल तो नाम तेरा ही होगा जय हिंद